हेलो एवरीवन, मैं Monika poonia स्वागत करती हूं आप सभी का Diligent sscian YouTube channel के ऊपर। आज इस वीडियो के अंदर हम SSC CGL दो हज़ार चौबीस से रिलेटेड बात करने वाले हैं। स्पेसिफिकली uh, वैसे मैं सीजीएल दो हज़ार चौबीस को टारगेट करते हुए इस वीडियो के अंदर बातें करूंगी, लेकिन ये सारी चीजें SSC सीपीओ दो हज़ार चौबीस, SSC सीएचएसएल दो हज़ार चौबीस और जो भी Ssc के एग्जाम्स आगे आने वाले टाइम के अंदर, जिनके भी एग्जाम के अंदर लगभग आपके पाँच से सात महीने का टाइम अभी बचा हुआ है, उन सारे एग्जाम्स के ऊपर इफेक्टिव होने वाली है, क्योंकि ऑलमोस्ट सारे एग्जाम्स का सिलेबस सेम ही होता है, तो इसलिए सारे एग्जाम्स के ऊपर आपके लिए ये एप्लीकेबल रहेगी। जो भी लोग बाकी भी किसी जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हैं वो सारे लोग इस वीडियो को रेफर कर सकते हैं और जो अपनी प्रिपरेशन है वो कर सकते हैं। सबसे पहला और सबसे मेन डाउट अभी जो आप लोगों के दिमाग में चल रहा है SSC CGL को लेके, वो है कि क्या सीईटी आएगा, क्या वेंडर चेंज हो जाएगा, कौन हमारा पेपर कराएगा, क्या रेलिवेंसी है प्रीवियस ईयर की, कैसे हमें पढ़ना चाहिए। देखो, कोई भी आपका पेपर करवाए, कोई भी आपका वेंडर आए, जो आपका सिलेबस है वो चेंज नहीं होने वाला है, जो थ्योरी है वो चेंज नहीं होने वाली है, आपके मैथ्स के बेसिक्स हैं वो चेंज नहीं होंगे। क्या टाइम एंड वर्क के जो सवाल टीसीएस में बनते थे वो अभी जो नया वेंडर अगर कोई आ जाएगा तो उसमें नहीं बनेंगे? क्या उससे पहले जो वेंडर था उसमें नहीं बनते थे? थ्योरी ऑलमोस्ट सारी सेम रहेगी तो उसके अंदर कोई भी चेंज नहीं होने वाला है, सिलेबस सेम रहेगा, कोई चेंज नहीं होने वाला है। तो एटलीस्ट अपना सिलेबस कंप्लीट करो, इन सारी चीज़ों के चक्कर में पढ़ के अपना टाइम वेस्ट मत करो कि ये आएगा वो आएगा उसके बाद पढ़ेंगे। कोई भी रेलिवेंसी नहीं रहेगी। एग्जाम जब आपकी नोटिफिकेशन आएगी उसके दो महीने बाद एग्जाम होता है, उस टाइम पे आपको क्लैरिटी हो पाएगी क्या आएगा क्या नहीं आएगा। और अगर कोई नया वेंडर आता है तो उसका भी अभी हमें तो कुछ पैटर्न पता नहीं है, तो हम क्या किस चीज़ को रेफर करते हुए अपनी तैयारी करेंगे। जो अभी तक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हुए हैं उन्हीं को रेफर करते हुए तो तैयारी करेंगे, तो उन्हीं को रेफर करते हुए तैयारी करनी है तो अपने लग जाओ, यही टाइम है। इस टाइम को अगर वेस्ट कर दोगे तो आगे बहुत सारी चीजें ऐसी हो जाएंगी जो आपके आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगी। एक दो दिन के अंदर तैयारी नहीं होती है किसी भी एग्जाम के लिए, चाहे वो छोटे से छोटा एग्जाम हो चाहे बड़े से बड़ा एग्जाम हो, एटलीस्ट छः से नौ महीने आपको चाहिए उसकी प्रिपरेशन के लिए। तो इसलिए बहुत अच्छे से अपनी तैयारी में लग जाओ, फालतू की चीजों के अंदर मत पड़ो। अभी अपनी जो पढ़ाई की बातें हैं मेन उसके ऊपर आ जाते हैं और अपनी पढ़ाई से रिलेटेड चीजों को डिस्कस करते हैं। जो हमारी Ssc की प्रिपरेशन होती है उसके अंदर जो आपकी मॉक टेस्ट की इंपॉर्टेंस है वो बहुत ज्यादा होती है, क्योंकि मॉक टेस्ट से एक तो आप अपनी प्रिपरेशन का पता लगा पाते हो कि आपने जो पढ़ा है वो आप अपने मॉक टेस्ट के अंदर सोल्व कर पा रहे हो नहीं कर पा रहे हो, आपका जो स्कोर है वो इम्प्रूव हो रहा है क्या। आपको ये भी पता लग जाता है कि इस गिवन टाइम के अंदर आप उस पेपर को सोल्व कर पा रहे हो या आपको कितनी स्पीड इंप्रूव करने की जरूरत है। उसके लिए आपको रेगुलर बेसिस के ऊपर मॉक टेस्ट अटेम्प्ट करने होंगे। मॉक टेस्ट अगर अभी आप अटेम्प्ट करना चाहते हो तो मैंने आप लोगों को एक फ्री मॉक टेस्ट का लिंक प्रोवाइड किया है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में दोनों जगह मैं आपको इस मॉक टेस्ट का लिंक प्रोवाइड करवा दूंगी। ओलिव बोर्ड की तरफ से ये मॉक टेस्ट है ओलिव बोर्ड की टेस्ट सीरीज भी काफी हेल्पफुल होती है। SSC CGL के बच्चे बहुत ज्यादा उसको यूज करते हैं। आप लोग भी अगर उसको लेना चाहते हो तो D S S C coupon code लगाओगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा और आप उनकी टेस्ट सीरीज जो है परचेज कर सकते हो। क्योंकि जब आप अपने मॉक टेस्ट रेगुलर बेसिस के ऊपर लगाना स्टार्ट करोगे तो आपको अलग अलग प्लेटफॉर्म के मॉक टेस्ट की जरूरत रहेगी अपनी प्रिपरेशन के लिए। अभी जिस मॉक टेस्ट का लिंक आपको दिया है वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, उसको लगा के आप अपना जो स्कोर है उसको एनालाइज कर सकते हो, अपनी प्रिपरेशन को देख सकते हो, आप किस लेवल के ऊपर स्टैंड कर रहे हो और अभी आपको कहाँ तक और जाना है। अभी हम सबसे पहले बात करते हैं जो आपका सब्जेक्ट है इंग्लिश। इंग्लिश के वेटेज जो है SSC CGL के अंदर सबसे ज्यादा है, क्योंकि मेंस के अंदर भी ज्यादा पूछी जाती है और प्री के अंदर पचास नंबर की पूछी जाती है। इंग्लिश को हमने बेसिकली तीन भागों में डिवाइड किया होता है। ग्रामर होती है, उसके अंदर वोकेबलरी होती है और एक रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का सेक्शन होता है। जो ग्रामर वाला सेक्शन है उसके ऊपर आप सबसे ज्यादा टाइम देते हो और उसका सबसे कम पोर्शन आज के टाइम पे पूछा जाता है, लेकिन हर जगह यूज होता है तो पढ़ना बहुत ज्यादा जरूरी है। उसके लिए एक सिंपल सा मेथड है पढ़ने का, जो नीतू सिंह मैम की वॉल्यूम वन आती है, प्लिन टू पैरामाउंट नाम से बुक है। मैं स्क्रीन के ऊपर जो भी बुक्स मैं आपको बताऊंगी सबकी पिक्चर्स ऐड करती रहूंगी ताकि आपको पता लगता रहे। वो वाली बुक आप परचेज कर सकते हो, उससे सारे ग्रामर के जो भी टॉपिक्स है उनको कवर कर सकते हो। अगर आप किसी टीचर से पढ़ना चाहते हो तो अमन वशिष्ठ सर का कोर्स फ्री के अंदर अवेलेबल है, तरुण ग्रोवर सर का कोर्स फ्री के अंदर अवेलेबल है। बाकी जो भी बेस्ट टीचर्स हैं जो आपको ग्रामर या इंग्लिश पढ़ा सकते हो उसके ऊपर एक कंप्लीट वीडियो मैंने दे रखी है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डलवा दूंगी और पिन कमेंट में भी डाल दूंगी, ताकि आप लोग उसको देख के जो अपना इंग्लिश का कोर्स है वो फ्री ऑफ कॉस्ट कर पाओ। ग्रामर को अगर आपको पढ़ना है तो सिंपली नीतू सिंह मैम की जो बुक है उससे पढ़ लेना, टीचर्स से अगर पढ़ रहे हो तो वहां से पढ़ के उसके नोट्स बना लेना। ग्रामर हो गई। उसके बाद में ग्रामर के जो क्वेश्चन प्रैक्टिस करने होंगे, ग्रामर के एक बार रूल पढ़ लेने से आपके क्वेश्चंस नहीं बनेंगे। क्वेश्चन को प्रैक्टिस करने के लिए आपको प्रीवियस ईयर का कंपाइलेशन खरीदना पड़ेगा, जिसके अंदर चैप्टर वाइज फॉर्मेट के अंदर क्वेश्चन दिए हो, मतलब एरर्स एक जगह पे इकट्ठी दे रखी हैं, इंप्रूवमेंट्स एक जगह पे दे रखी है, फीलर्स एक जगह पे दे रखे हैं। जहां पे ये सारी चीजें एक जगह पे इकट्ठी करके दे रखी है वो वाली बुक आप परचेज कर सकते हो। मार्केट में काफी सारी बुक है। किरण पब्लिकेशन की जो ये वाली बुक आती है इसके अंदर भी टी सी एस के सारे क्वेश्चंस इंक्लूडेड हैं, सारे आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन चैप्टर वाइज फॉर्मेट में हैं, तो आप इस बुक को भी रेफर कर सकते हो। तो ग्रामर के अंदर नीतू सिंह मैम की बुक और एक प्रीवियस ईयर की बुक, दो बुक्स आपके लिए मोर देन इनफ रहेंगी। पहले नीतू सिंह मैम की बुक से पढ़ो, उसके बाद प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर लो। डेली बेसिस के ऊपर आप डिसाइड कर सकते हो, बीस तीस जितने भी क्वेश्चन आपसे बन पाते हैं उतने बनाओ और डेली बेसिस के ऊपर करते रहो। जब पूरा हो जाए तो उसके बाद में एक से फिर स्टार्ट कर देना, रिवीजन के ऊपर चलते रहना। जब तक आपका एग्जाम नहीं हो जाएगा तब तक ये चीज कंटिन्यू चलती रहेगी, रोकना नहीं है आपको इस प्रोसेस को। उसके बाद अगर हम बात करें वोकेबलरी की, वोकेबलरी याद करनी काफी मुश्किल होती है और इम्पोर्टेंट भी बहुत ज्यादा होती है।
वोकेबलरी का लिमिटेड सा सिलेबस है Ssc का, वो है आपकी प्रीवियस ईयर की वोकेबलरी। प्रीवियस ईयर में लगभग आपके जो वन वर्ड हैं वो लगभग अभी तक तेरह सौ समथिंग पूछे गए हैं, तेरह सौ चौदह सौ, और आपके ईडियम्स जो हैं वो भी इतने ही हैं, और सिनोनियम्स जो हैं वो लगभग एक हज़ार के अराउंड है। तीन ही सेक्शन आपको याद करने होते हैं। सिनोनियम अगर आपको याद है तो एंटोनियम भी आपको ऑटोमेटिकली याद हो जाएंगे। अगर प्रीवियस ईयर का कोई कंपाइलेशन खरीद रहे हो तो उसके अंदर जो प्रीवियस ईयर की वोकेबलरी है वो भी आपकी इंक्लूडेड हो जाएगी, उसी बुक से आपका काम चल जाएगा, वहीं से पढ़ लेना। और नीतू सिंह मैम के जो पीछे इन्होंने वोकेबलरी इंक्लूड की है आप उसको भी पढ़ लेना, क्योंकि वो भी काफी इंपॉर्टेंट वोकेबलरी है। इतना इनफ है अगर आपको वोकेबलरी याद करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको याद करने में दिक्कत होगी तो वो रूट वर्ड की हेल्प ले सकते हैं। रूट वर्ड के लिए जो नियोन पब्लिकेशन की वर्ड पावर के नाम से बुक आती है वो काफी अच्छी है, आप उसको रेफर कर सकते हो, उससे आप अपनी जो वोकेबलरी है उसको कंप्लीट कर सकते हो। अगर वोकेबलरी पढ़नी है प्रीवियस ईयर से और नीतू सिंह मैम की बुक से हो जाएगी आपकी कंप्लीट, उसके लिए भी कोई और बुक लेने की जरूरत नहीं है। अब बात करते हैं रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन सेक्शन की। अभी टाइम आपके पास इनफ है तो बहुत ज्यादा शॉर्टकट मेथड्स के साथ में जाने की जरूरत नहीं है आपको। जो अभी के टाइम पे आप जो रीडिंग के लिए बेस्ट कर सकते हो वो ये है कि डेली बेसिस के ऊपर एटलीस्ट आप थर्टी से फोर्टी मिनट रीडिंग करो। थर्टी से फोर्टी मिनट रीड क्या करोगे आप, अगर न्यूज़पेपर पढ़ सकते हो तो वो पढ़ लो, अदरवाइज एक इंग्लिश माध्यम नाम से टेलीग्राम चैनल है जिसके ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट वो आपको आर्टिकल प्रोवाइड करवाते हैं, उसी से पैसेज, पैराग्राफ और बहुत कुछ बना के देते हैं वो। अगर वो पूरा आर्टिकल अगर आप पढ़ लोगे डेली बेसिस के ऊपर तो उससे बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आप लोगों को देखने को मिलेगा। और न्यूज़पेपर, कोई नॉवल, जो भी फेवरेट चीज़ आपकी है वो पढ़ते रहो, रीडिंग करते रहो, बस इतना इनफ रहेगा। उसके बाद में अगर हम जीएस की बात करें, क्योंकि जीएस एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको सिलेक्शन के पास ले जाता है, तो जीएस के लिए आपका सिंपल सा क्या मेथड है। जीएस के जो सारे टॉपिक्स है वो मैंने काफी बार आपको बताया है कि टेलीग्राम चैनल के ऊपर मैंने डाले हुए हैं। सारे टीसीएस के जो इम्पोर्टेंट टॉपिक हैं जहां से बार बार क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। जैसे अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो इंडस वैली सिविलाइजेशन है आपकी, मॉडर्न हिस्ट्री के जर्नल गवर्नर है आपके, किसकी ये जो सोसाइटीज वगैरह हैं इनकी स्थापना किसने की, कौन इसका फाउंडर है, बहुत सारी बुक्स आपसे पूछ ली जाती हैं, बैटल्स आपसे पूछ ली जाती हैं, वॉर्स आपसे पूछ लिए जाते हैं। ऐसे टॉपिक हैं जो बार बार पूछे जाते हैं, उनकी एक पीडीएफ बना रखी है मैंने, सारे टॉपिक उसके अंदर लिख रखे हैं। उन टॉपिक को पढ़ना कहाँ से है, या तो लूसेंट की बुक ले लो या मनोहर पांडे की जो अरिहंत वाली बुक आती है वो ले लो। इन दोनों में से एक बुक आप परचेज कर लो, उससे आप उस टॉपिक को उठाओ, वहां से पढ़ लिया, उसके बाद उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लो। वैसे जीएस के ऊपर एक डेडिकेटेड स्ट्रेटेजी वीडियो भी मैं दे रही हूँ जिसके ऊपर एक एक छोटी से छोटी चीज को मैं डिस्कस कर रही हूँ, कवर कर रही हूँ, तो आप उसको भी रेफर कर सकते हो। वो इस वीडियो के बाद में शायद आएगी, तो आप उसको भी देख लेना जब भी वो वीडियो आए तो।
लूसेंट से आपने इसको कवर कर लिया, साथ में प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लगा लिए। प्रीवियस ईयर के वो वाली बुक लेनी है जिसके अंदर चैप्टर वाइज दे रखे हो, ना कि सेट वाइज। सेट वाइज का बहुत ज्यादा बेनिफिट नहीं रहेगा। चैप्टर वाइज फॉर्मेट के अंदर टी सी एस के सारे क्वेश्चन कंपाइल्ड होने चाहिए। उसकी जो ये सारी चीजें जो है वो किरण पब्लिकेशन की जो ये वाली बुक है इसके अंदर भी इंक्लूडेड है सारी चीजें, तो आप इस बुक को भी रेफर कर सकते हो अपनी प्रिपरेशन के लिए, या कोई और पब्लिकेशन की बुक आपको पसंद है या आपके पास अवेलेबल है तो आप उसका भी यूज कर सकते हो। तो किरण वाली बुक से कर लिया, या फिर जो प्रीवियस ईयर की जो आपके पास में बुक है उससे कर लिया, और लूसेंट से कर लिया, दो जगह से कर लिया, ये मोर देन इनफ है आप लोगों के लिए। उसके बाद में अगर हम बात करें स्टैटिक जी के की, स्टैटिक जी के की कोई भी एक स्टैंडर्ड पी डी एफ ले लो जिसके अंदर से आप अपने जो सारे टॉपिक है उनको कवर कर पाओ। टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है वो मैंने साइड के अंदर ऐड कर दिए हैं, इसका स्क्रीनशॉट लेके रख लेना और ये सारे टॉपिक्स आप लोगों को किसी भी एक पी डी एफ से पढ़ लेने हैं। गॉडफादर की जो नियॉन पब्लिकेशन की पी डी एफ है वो मैंने अपने टेलीग्राम चैनल के ऊपर अपलोड कर रखी है, आप उसकी भी रेफरेंस ले सकते हैं या वो बुक भी ले सकते हैं अगर आपको अच्छी लगती है वो पढ़ने में तो। और वही सेम उसके अंदर भी यूज होगा, जो भी टॉपिक आपने पी डी एफ से पढ़ा है उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको लगा लेने हैं। जो आपकी करंट अफेयर्स रहेंगी, करंट अफेयर्स में आप लोगों को रिकमेंड करूंगी कि लास्ट के सात से आठ महीने की करंट अफेयर्स बहुत अच्छे से करना। डेली करंट अफेयर्स पढ़ने का फायदा नहीं है, वीकली भी पढ़ने का फायदा नहीं है। आज के टाइम पे करंट अफेयर्स बहुत उल्टा पुल्टा सब पूछा जा रहा है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप मंथली करंट अफेयर्स पढ़ो। अभी बहुत ज्यादा टाइम आप करंट अफेयर्स के ऊपर ना दे के अपना सिलेबस कंप्लीट करने के ऊपर फोकस करो। जब लास्ट के दो तीन महीने बच जाएंगे पेपर से पहले, नोटिफिकेशन जब आउट हो जाएगा, उसके बाद में हम करंट अफेयर्स को कवर कर लेंगे। करंट अफेयर्स को कवर करने के लिए आप यूट्यूब चैनल्स की भी हेल्प ले सकते हो, कुछ पी डी एफ्स भी, जैसे सुपर करंट अफेयर्स के नाम से जो कैप्सूल देते हैं आभास सर, वो भी काफी अच्छा होता है। एक पुंडित्स की भी पी डी एफ आती है टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस की, वो भी काफी सही होती है, आप उनको रेफर कर सकते हो। और इंडोलोगस नाम से एक यूट्यूब चैनल है, एक क्रेजी जी के ट्रिक नाम से यूट्यूब चैनल है जिसके ऊपर पूरे मंथ की कंपाइलेशंस आती हैं, आप उनको रेफर कर सकते हो जब आपको करंट अफेयर्स पढ़नी हो। अभी हम बात करते हैं मैथ सेक्शन की। मैथ सेक्शन के अंदर कुछ भी राम कहानी नहीं है, बहुत सिंपल सी मैथ्स के अंदर चीजें हैं। थ्योरी है, प्रैक्टिस है और कैलकुलेशन है, तीन चीजें हैं। थ्योरी आप कहाँ से करोगे? किसी भी टीचर का अगर आपने कोर्स ले रखा आप वहां से कर सकते हो। कोई कोर्स नहीं ले रखा, नहीं लेना चाहते हो तो मैंने एक यूट्यूब के ऊपर वीडियो बना रखी है कहाँ से आप पूरा कोर्स कंप्लीट कर सकते हो मैथ्स का। एक एक चैप्टर मैंने बताया है, एक एक चैप्टर की इवन लिंक्स भी मैंने आप लोगों को प्रोवाइड किए हैं, आप उसको रेफर करके वहां से सारे चैप्टर्स अपने कंप्लीट कर सकते हो। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, वहां से जाके आप उस वीडियो को देख लेना।
एक एक टॉपिक को कंप्लीट करना, उस टॉपिक के नोट्स बनाना, आपने जो हैंडमेड नोट्स होते हैं, हैंड रिटन नोट्स होते हैं, वो होने ही होने चाहिए मैथ्स के। उसके साथ में आप लोगों को एक चीज करनी है, वो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। जो भी चैप्टर आप एक बार किसी टीचर से पढ़ लोगे उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने हैं। अगर आपने वो चैप्टर पढ़ लिया और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उसी टाइम पे प्रैक्टिस नहीं किए, बहुत बाद में जाके आपने प्रैक्टिस करना स्टार्ट किया, तो आपको पूरा चैप्टर साफ हो जाएगा, कुछ भी आपको ध्यान नहीं रहेगा। दोबारा से वीडियोस देखोगे, दोबारा से टाइम वेस्ट करोगे, इतना टाइम नहीं होता है हमारे पास में। जब मैं अपनी तैयारी स्टार्ट की थी तो जितने चैप्टर मैंने साथ साथ में प्रीवियस ईयर के सोल्व कर लिए थे ना, वो चैप्टर आज तक मेरे स्ट्रोंग हैं। वो जो चैप्टर्स मेरे प्रीवियस ईयर के सोल्व नहीं हो पाए थे किसी भी रीजन की वजह से, मैं भी आप लोगों की तरह बच्ची थी तो मेरे को भी लगा कि हाँ बाद में कर लेंगे, ये कर लेंगे, वो कर लेंगे, वो चैप्टर आज तक वीक है मेरे, आज तक मैं उनके अंदर स्ट्रगल करती हूँ। तो इसलिए जब टीचर से आप पढ़ रहे हो उसके साथ साथ में ही प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस लगा लो। एक दिन में मैं नहीं कह रही हूँ आपको अभी से आप सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन लगाओ, पचास क्वेश्चंस लगाना स्टार्ट कर दो। अभी से आप सिर्फ क्वेश्चंस लगा लो, टाइमिंग के साथ भी मत लगाओगे तो भी कोई इशू नहीं है। लेकिन जिनका सिलेबस कंप्लीट हो रखा है उनको मैं बोलूंगी कि पर क्वेश्चन एक मिनट का टाइम लगा के चलो या फिर फोर्टी फोर्टी फाइव सेकेंड का टाइम लगा के चलो। पचास क्वेश्चन करने बैठे हो तो लगभग पैंतालीस से पचास मिनट लेके रखो उनको और फिर क्वेश्चंस को सोल्व करना स्टार्ट करो ताकि आपकी स्पीड भी इंप्रूव हो। ये दोनों प्रोसेस करते हुए आपको एक छोटी सी डायरी और साथ में मेंटेन कर लेनी है। जैसे ये मेरी डायरी है, ऐसी एक मेरी डायरी थी जिसके अंदर मैं सारे फॉर्मूले नोट करती थी। तो आपको भी ये चीज बहुत जरूर से करनी है, ये चीज बहुत ज्यादा बेनिफिट देगी आपको जब आपका एग्जाम होगा। और मॉक टेस्ट से पहले मैं तो क्या करती थी कि ये वाली डायरी को उठाती थी और इसमें से सारे फॉर्मूले पढ़ लेती थी मॉक टेस्ट से पहले। एक तो क्या होता था उसकी वजह से मैं डेली उन फॉर्मूला को पढ़ पाती थी, क्योंकि डेली मॉक टेस्ट लगाती हूँ, डेली उससे पहले पढ़ लिया तो मेरे को याद हो जाते थे। और दूसरा क्या होता था, बाई चांस कोई फॉर्मूला मुझे याद नहीं है लेकिन मेरे मॉक टेस्ट के अंदर वो आएगा, उससे रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है, उससे जस्ट पहले मैंने वो क्वेश्चन देखा है तो मैं उस क्वेश्चन को कर पाऊंगी वहां पे, और एक कॉन्फिडेंस को बूस्ट मिलेगा। और जब आप उसको वहां पे यूज करोगे जस्ट पहले पढ़ा हुआ, तो आपको वो रिमाइंड भी हो जाएगा कि इस दिन मेरा ये फॉर्मूला आया था। ऐसे हर फॉर्मूला किसी ना किसी दिन यूज हो जाते हैं, तो आपको बहुत अच्छे से दिमाग के अंदर वो सेट हो जाएंगे। उसके बाद में आप लोगों को क्या करना है, कैलकुलेशन करनी है। कैलकुलेशन के लिए आपको क्या करना है, तीस तक के स्क्वेयर्स आपको याद करने हैं, पंद्रह तक के क्यूब्स एटलीस्ट याद कर लेने हैं, फ्रैक्शंस याद कर लेने हैं, पाइथागोरस के ट्रिपलेट्स याद कर लेने हैं। पाइथागोरस के ट्रिपलेट्स आपको बहुत ज्यादा यूजफुल रहेंगे आगे, तो वो सारे इंपॉर्टेंट ट्रिपलेट्स याद कर लेने हैं। और जो भी आपको ऐसा लगता है कि आपको कैलकुलेशन के अंदर हेल्प कर सकती है वो चीजें आपको याद कर लेनी है। और कोशिश करना है कि एक दिन छोड़ के एक दिन आप उनको लिख ही लो कॉपी के ऊपर। जैसे एक पेन कॉपी उठाया और उनको फटाफट फटाफट सारी चीजों को लिख दिया ताकि आपको रिमाइंड होते रहे। और उनको आप एक पेन पेपर के ऊपर लिख के अपनी टेबल जो है जैसे स्टडी टेबल की यहाँ पे भी लगा के रख सकते हो, जिससे आप लोगों को जब भी खाली बैठे हुए हो तो आपके वो नजरों के सामने रहे और आपको याद होते रहे। उसके बाद अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन की, रीजनिंग सेक्शन जो भी लोग Ssc की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए कोई भी कोर्स परचेज करने की जरूरत नहीं है, बहुत ज्यादा कोई बुक्स परचेज करने की जरूरत नहीं है, ना ही बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट उसके ऊपर, वेस्ट तो नहीं कह सकते, टाइम इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। रीजनिंग के लिए एक सिंपल सा मेथड आप लोगों को यूज करना है। कोई भी प्रीवियस ईयर का पेपर उठाना है, तीन से चार पेपर ले लेने हैं, रीजनिंग के सेट्स ले लेने हैं, उनको आपको बैठ के सोल्व करना है। बैठ के जब आप उनको सोल्व करोगे तो उसमें से पांच से सात क्वेश्चन, दस से पंद्रह क्वेश्चन, डिपेंड करता है किसकी रीजनिंग किस लेवल की है उस टाइम के ऊपर, ऐसे होंगे जो आपसे नहीं होंगे। वो टॉपिक यूजुअली कौन कौन से होंगे मैं आपको बता अभी बता देती हूँ, क्योंकि सब लोगों के वही टॉपिक होते हैं। नंबर सीरीज के क्वेश्चंस आपसे नहीं बनेंगे, आपसे मिसिंग नंबर के क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, कोडिंग डिकोडिंग के क्वेश्चंस में दिक्कत आ सकती है, डाइस में भी दिक्कत आ सकती है आपको, सिटिंग अरेंजमेंट में दिक्कत आ सकती है, ऑर्डर एंड रैंकिंग में दिक्कत आ सकती है आपको, सिलोलिज्म में दिक्कत आ सकती है आपको, ब्लड रिलेशन में दिक्कत आ सकती है। ब्लड रिलेशन बना लोगे लेकिन लेंथी तरीके से बनाओगे तो ये ऑलमोस्ट आठ से नौ टॉपिक आपके रहेंगे जिनके अंदर आपको दिक्कत आएगी। उनको क्या करना है, अगर आपको नहीं समझ में आता है वैसे बुक वगैरह से तो आप सिंपली एक बार उसको सर्च करना यूट्यूब के ऊपर। कोई भी, जैसे आपको मान लीजिए कोडिंग डिकोडिंग नहीं आया, कोडिंग डिकोडिंग रीजनिंग आप सर्च करोगे तो बहुत सारे टीचर्स की वीडियो खुल के आ जाएंगी। किसी भी एक टीचर की वीडियोस देख लेनी है, छोटे से उसके नोट्स बना लेने हैं जो भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट वो बताते हैं, और उसके बाद में एक प्रीवियस ईयर की कंपाइलेशन खरीदनी है आपको। ये भी मैं आपको बोलूंगी चैप्टर वाइज फॉर्मेट में खरीदना, जिसके अंदर सारे टी सी एस के क्वेश्चन चैप्टर वाइज फॉर्मेट में दे रखे हो। तो उसके अंदर से वो जो आठ से दस टॉपिक, वैसे आधी बुक आपकी ये वेस्ट जाएगी क्योंकि सारी बुक हम सोल्व नहीं करते हैं रीजनिंग की, मैंने भी नहीं की थी, मैंने भी आठ से दस टॉपिक वही किए थे और आप लोगों को भी मैं वही रिकमेंड करूंगी। जिन टॉपिक्स में दिक्कत आती है उनके अगर सारे क्वेश्चन भी ना बनाओ ना तो तीन सौ तीन सौ क्वेश्चंस उनके बना लेना जो रिसेंट के अंदर पूछे गए हैं, दो हज़ार तेईस, बाईस और इक्कीस के अंदर जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो बना लेना, उतने मोर देन इनफ है। बाकी जो आप रेगुलर बेसिस के ऊपर मॉक टेस्ट लगाओगे वहां से आपका इंप्रूव होता रहेगा। टेक्स्ट बुक का पास प्रो परचेज कर लेना, जो भी लोग परचेज करना चाहते हैं उन वो लोग डी एस एस सी अगर कूपन कोड यूज करेंगे तो टेन परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आप लोगों को मिल जाएगा। ये आपको maths, reasoning, English, G S हर सब्जेक्ट की प्रिपरेशन में, ऑल ओवर मॉक टेस्ट लगाने में, हर एक चीज में हेल्प करेगा। रीजनिंग के अंदर भी बहुत सारे sectional mock test, previous year के सेक्शनल मॉक टेस्ट, मैं स्क्रीन के ऊपर फोटो ऐड कर दूंगी, ऐसा इंक्लूडेड है इसके अंदर। तो सीजीएल दो हज़ार तेईस के उसमें से लगाना स्टार्ट कर देना, उसके बाद में फिर बाईस के, फिर इक्कीस के लगा लेना, सी एच एस एल के लगा लेना, सी पी ओ के लगा लेना।
सेक्शनल मॉक टेस्ट बीच बीच में जब भी आपको दस पंद्रह मिनट का टाइम मिलता है तब निकाल लेना। दिन में अगर एक से दो सेक्शनल मॉक टेस्ट भी आप लगा लोगे रीजनिंग का तो आपका काम बन जाएगा, उससे ज़्यादा आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। जो भी कोई क्वेश्चन आपको डिफिकल्ट लगता है या बहुत इंपॉर्टेंट लगता है उसको एक छोटी सी डायरी में अलग से नोट कर लेना, ताकि वो इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट्स की आपके पास में एक अलग से वो बन जाए, नोट्स बन जाए या कंपाइलेशन बन जाए। लगभग सौ से दो सौ क्वेश्चन बनेंगे, मेरे पास सौ से दो सौ क्वेश्चन का ही कंपाइलेशन था रीजनिंग का, जो बार बार क्वेश्चन फंसते थे या पैटर्न जिस पे बार बार क्वेश्चन रिपीट होते थे उनको मैं दोबारा से एक बार देख लेती थी एग्जाम से पहले। उनसे मेरी जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने का जो मेथड होता था वो मुझे दिमाग के अंदर रहता था और थोड़ी स्पीड से मैं क्वेश्चन अटेम्प्ट कर पाती थी। अगर ये सारी चीज़ें आप फॉलो कर लेते हो अपने एग्जाम के लिए तो मैं आपको गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि आप बहुत अच्छा अपना स्कोर करोगे एग्जाम के अंदर। इन सारी चीज़ों को फॉलो कर लेना अपनी प्रिपरेशन के अंदर। जो भी इसके बाद दिक्कतें आए उसके लिए मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हो आप, मैं उसके ऊपर भी काम करने की कोशिश करूंगी। जल्द से जल्द आप लोगों को इम्प्रूव करवाने की कोशिश करूंगी उसके ऊपर। वैसे मैं कोशिश कर रही हूँ कि डेली स्टडी प्लान्स भी मैं आप लोगों को प्रोवाइड करूँ टेलीग्राम चैनल के ऊपर, तो उसके लिए आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो जिसके ऊपर फ्री ऑफ कॉस्ट मैं आपको मेंटरशिप प्रोवाइड करूंगी। कोशिश कर रही हूँ, अभी कंफर्म तो नहीं बोल सकती, लेकिन हाँ कोशिश रहेगी मेरी कि मैं आप लोगों को स्टडी प्लान्स भी दूँ। अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलेंगे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।